नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ironergy tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ironergy tablet को कैसे लेना चाहिए और ironergy tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि ironergy tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि शरीर में खून की कमी होने पर क्या क्या लक्षण हो सकते हैं। ironergy tablet का उपयोग शरीर में आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होने पर किया जाता है, यानी शरीर में आयरन की कमी की वजह से खून की कमी होने पर या खून की कमी को होने से रोकने के लिए ironergy tablet का उपयोग किया जाता है। ironergy tablet शरीर में खून की कमी को पूरा करती है और शरीर की कमजोरी को दूर करने में मदद करती है। शरीर में खून की कमी को मेडिकल भाषा में एनीमिया भी कहते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर ironergy tablet को लेने की सलाह दे सकता है। प्रेग्नेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान आयरन और फॉलिक एसिड की अधिक आवश्यकता होती है। प्रेगनेंसी के दौरान अगर कोई महिला पर्याप्त मात्रा में आयरन का सेवन नहीं करती है तो प्रेग्नेंट महिलाओं में खून की कमी हो सकती है। ironergy tablet के अंदर आयरन के साथ साथ फॉलिक एसिड व विटामिन B12 भी मौजूद होता है। शरीर में फॉलिक एसिड या विटामिन B12 की कमी होने पर भी खून की कमी हो सकती है। फॉलिक एसिड शरीर में कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलने का काम करता है, जिसकी वजह से शरीर को एनर्जी मिलती है। प्रेग्नेंट महिलाओं में बच्चे के विकास के लिए भी फॉलिक एसिड बहुत ही जरूरी होता है। विटामिन B12 शरीर की नसों और ब्लड सेल्स को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही जरूरी होता है। इसके अलावा शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर शरीर की नसों में दर्द व शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी व थकान रहने की समस्या हो सकती है। ironergy tablet का सेवन महिलाएं व पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि शरीर में खून की कमी होने पर क्या क्या लक्षण हो सकते हैं। शरीर में खून की कमी होने पर शरीर में बहुत ज्यादा थकान होना, शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी होना, त्वचा और आंखों में पीलापन होना, उठते या बैठते समय चक्कर आना, हाथों व पैरों का ठंडा होना, सिरदर्द रहना, छाती में दर्द होना, नाखूनों का कमजोर होना व नाखूनों का आसानी से टूटना, शरीर का तापमान कम रहना, सांस लेने में तकलीफ होना, सांस फूलना और दिल की धड़कन का तेज होना आदि लक्षण शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा मिट्टी या कागज खाने की इच्छा होना आदि लक्षण भी शरीर में आयरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। यदि कोई छोटा बच्चा ज्यादा मिट्टी खाता है तो ये लक्षण शरीर में आयरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। शुरुआत में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षण नहीं होते हैं, लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती है वैसे वैसे एनीमिया के लक्षण भी बढ़ते जाते हैं।
इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजोरी को दूर करने के लिए डॉक्टर ironergy tablet को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ironergy tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ironergy tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। ironergy tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्ज होना या दस्त होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में ironergy tablet की वजह से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी या सीने में जलन होना और पेट में दर्द हो सकता है। आमतौर पर ये साइड इफेक्ट्स अस्थायी होते हैं और जैसे जैसे आपका शरीर ironergy tablet के साथ तालमेल बनाता है वैसे वैसे ये साइड इफेक्ट्स भी कम हो जाते हैं। यदि इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट्स लगातार बना रहता है या ज्यादा होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ironergy tablet की वजह से टट्टी का रंग ब्लैक हो सकता है। ironergy tablet की वजह से टट्टी का रंग ब्लैक होना एक सामान्य बात है और यह कोई नुकसानदायक नहीं होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि ironergy tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ironergy tablet को खाना खाने से 1 घंटे पहले या खाना खाने के 2 घंटे बाद लेना रिकमेंडेड होता है। ironergy tablet को लेने के बाद कम से कम 20 मिनट तक आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर ironergy tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। ज्यादातर प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर ironergy tablet को प्रेगनेंसी के पहले 12 सप्ताह यानी प्रेगनेंसी के पहले 3 महीने पूरे होने के बाद ही ironergy tablet को शुरू करने की सलाह देते हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी के पहले 3 महीने के अंदर प्रेग्नेंट महिलाओं को उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या मुंह का स्वाद खराब होना आदि समस्याएं अधिक होती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनेंसी का चौथा महीना शुरू होने के बाद ही ironergy tablet को शुरू करने की सलाह देते हैं। लेकिन यदि किसी प्रेग्नेंट महिला को एनीमिया की गंभीरता ज्यादा है तो डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी की शुरुआत से भी ironergy tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। ironergy tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ironergy tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि ironergy tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। आयरन के साथ चाय, कॉफी, साबुत अनाज, अंडे और दूध या दूध से बने खाद्य पदार्थों को खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से शरीर में आयरन का अवशोषण कम हो सकता है। शरीर में एनीमिया की जांच कराए बिना ironergy tablet को ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि शरीर में एनीमिया होने के अन्य कारण भी हो सकते हैं, जैसे शरीर में हीमोलिटिक एनीमिया होना, अप्लास्टिक एनीमिया होना और साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया होना। अगर आपके शरीर में खून की कमी किसी अन्य कारण की वजह से है और आप शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर की सलाह के बिना ही लगातार कई महीनों से ironergy tablet को ले रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में ironergy tablet को लेने से शरीर में आयरन की ओवरडोज हो सकती है। शरीर में आयरन की ओवरडोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ऑर्गन्स को नुकसान पहुंचा सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक ironergy tablet को नहीं लेना चाहिए। ironergy tablet के साथ पेट में गैस व एसिडिटी कम करने वाली एंटासिड दवाइयाँ, calcium supplements, tetracycline antibiotics, penicillin antibiotics, thyroid की टैबलेट और पार्किंसंस डिजीज में उपयोग होने वाली लेवोडोपा टैबलेट के साथ ironergy tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि इन दवाओं के साथ ironergy tablet को लेने से दवाइयां आपस में एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर सकती है, जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता कम हो सकती है या साइड इफेक्ट्स होने का भी जोखिम अधिक हो सकता है। अगर आप इनमें से कोई भी दवा लेते हैं तो आपको ironergy tablet और इन दवाओं में कम से कम 2 से लेकर 3 घंटे का गैप रखना चाहिए। अगर आप अपने शरीर में खून की कमी को प्राकृतिक खाद्य पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं तो आपको आंवला, जामुन, अनार, चुकंदर, सेब, पालक, सूखी किशमिश, अमरूद, केला, बादाम, काजू, अखरोट, तिल, गुड़ और मूंगफली आदि का सेवन पर्याप्त मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि इनमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ironergy tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।